अब तक हम बहुत अलग अलग तरीकों से मृत्यु के बाद की दुनिया के विषय में जान चुके हैं। इसी कड़ी में आज मैं आप सभी के साथ एक नई सीरीज़ शुरू करने जा रही हूँ, जिसमें एक neurosurgeon जो कि दिमाग के डॉक्टर के रूप में कार्य करते हैं, उनके मृत्यु के बाद के अनुभव पर आधारित है। जब मैं ये पुस्तक पढ़ रही थी तो मैंने महसूस किया कि डॉक्टर एवन अलेक्जेंडर, जिन्होंने ये पुस्तक प्रूफ of heaven, जो कि उनके अनुभवों पर आधारित है, मृत्यु के बाद की दुनिया के जो उनके अनुभव हैं उस पर आधारित है, इस पुस्तक में मैंने महसूस किया कि शुरू से ही, बचपन से ही, जैसे डॉक्टर एवन अलेक्जेंडर ये इसी चीज़ को दुनिया के सामने रखने के लिए आए थे, क्योंकि कड़ी दर कड़ी जैसे जुड़ रही थी। शुरुआत से ही उनको मस्तिष्क के कार्य करने की जो पद्धति है उसमें एक अलग नज़र से वो उसे देखते थे। दिमागी जो दिमाग की क्षमताएँ हैं उन्हें समझने की कोशिश करते थे। एक लाइन में वो ये भी कहते हैं कि जब मैं आसमान को देखता था बचपन में, जब बच्चा था, तो मुझे ऐसा लगता था जैसे मैं अपने घर को देख रहा हूँ, मुझे ऐसा बस एहसास सा होता था। पर चलिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं जो ऐसा महसूस करते हैं, चाँद तारों को देखते हैं, लेकिन इसके बाद जब वो टीन एज में भी गए हैं तब का भी उन्होंने अपना एक अनुभव शेयर किया कि किस तरीके से उन्हें स्काई ड्राइविंग का शौक़ था और किस तरीके से उस समय पर भी उनके साथ कुछ ऐसे अनुभव हुए जिसको देखकर वो इंसानी दिमाग की कार्य पद्धति से बहुत ही मतलब आश्चर्यचकित थे। उस समय में जब वो टीन एज थे तो उन्हें वो जब वो स्काई ड्राइविंग का जो उनका एक्सपीरियंस था उसमें एक, एक एक्सीडेंट उन्हें फेस करना पड़ा। उसमें उन्होंने अपने एक मित्र की जान बताई बचाई। वो कहते हैं कि किस तरीके से मतलब मुझे ऐसे लग रहा था जैसे मेरा दिमाग बहुत छोटे से फ्यू सेकंड्स के अंदर बहुत धीरे धीरे बहुत शार्प तरीके से काम कर रहा है और इन्होंने और डॉक्टर एवन अलेक्जेंडर ने अपने मित्र की जान बचाई। इसके बाद चौवन साल की उम्र में उन्हें
एक मानसिक बीमारी, समझ लीजिए दिमागी बुखार, इसका सामना करना पड़ा। और इसी दौरान वो दस दिन तक जो कोमा की स्थिति में रहे, उन्हें मृत्यु के बाद की उस दुनिया का एक्सपीरियंस हुआ और उस एक्सपीरियंस के बेस पर उन्होंने प्रूफ of heaven इस पुस्तक को लिखा। आज और आगे आने वाली सीरीज़ में मैं जो जानकारी प्रस्तुत करूँगी वो डॉक्टर एवन अलेक्जेंडर के अनुभवों पर ही आधारित है। सिर्फ शब्द और समझाने का तरीका मेरा है, जानकारी उन्हीं के द्वारा दी गई है। जैसा कि मैंने शुरुआत में ही कहा कि जैसे एवन अलेक्जेंडर को शुरू से ही उन, उनके बचपन के समय से ले लीजिए, उनको मस्तिष्क से लेकर और मतलब दूसरी दुनिया, कुछ इस तरह की चीज़ें कुछ उनके जीवन में शुरू से ही जैसे एक इंडिकेशन था समझ लीजिए, कुछ घटित हो रही थी। वो कहते हैं कि वो अपने बचपन के बारे में बताते हैं कि मैं आँगन में खड़ा होकर तारों को देखा करता था और मुझे ऐसा फील होता था जैसे मैं अचानक से ज़मीन से उठकर ऊपर की तरफ जा रहा हूँ। लेकिन ये उनके बहुत बचपन का अनुभव है, जब वो छः सात साल के बच्चे रहे होंगे। उनके लिए वो जो ये जो बात उन्होंने बताई, वो कहते हैं मेरे लिए अभी वो चीज़ सपने जैसी है। बेशक उनके लिए सपने जैसी ही होगी, क्योंकि आज उनको लगता है कि शायद मैं वो सपना देख रहा था, क्योंकि वो बहुत छोटे बच्चे थे उस वक्त जब का ये अनुभव वो शेयर कर रहे हैं। कहते हैं कि शायद मैं वो सपना देख रहा था और जैसे जैसे मैं बड़ा होता गया तो मुझे हवाई जहाज, रॉकेट, इस तरह की चीज़ों से प्यार होने लगा। मतलब उस हर चीज़ से जो मुझे ऊपर की तरफ ले जाती है, मुझे प्यार होने लगा। दूसरी घटना का वो जिक्र करते हैं जिसमें वो टीन एज के थे और उनका एक मित्र जिसका नाम चक था, उसके साथ वो स्काई ड्राइविंग कर रहे थे और उनके मित्र चक का पैराशूट शायद काम नहीं किया था। और ऐसी स्थिति में वो बताते हैं कि किस तरीके से वो खुद हैरान हैं कि किस तरीके से उनके माइंड ने काम किया। वो कहते हैं कि कुछ सेकंड्स थे, लेकिन वो कुछ सेकंड्स मेरे लिए बड़े धीमे धीमे चल रहे थे। मैं खुद इस घटना के बाद हैरान था कि किस तरीके से उन्होंने अपने दोस्त की जान बचाई। वो बताते हैं कि उस वक्त में जैसे मेरा माइंड माइक्रो सेकंड्स के हिसाब से चल रहा था, मैं बहुत धीमी गति से चलती हुई फिल्म की तरह सब कुछ देख रहा था। वो बताते हैं कि उस वक्त मेरा दिमाग कुछ सेकंड्स के लिए बहुत ज़्यादा शक्तिशाली हो गया था। मैं खुद भी हैरान था कि ये मैंने कैसे किया।
आगे चलकर अलेक्जेंडर ने मेडिकल में अपनी कैरियर बनाने का फैसला किया। वो कहते हैं कि ये जो 20 वर्षों का मेरे जब ये हादसा हुआ, उनके जो उनको दिमागी बुखार हुआ जिसमें वो कोमा में गए, उस वक्त उनका 20 वर्ष का कैरियर था neurosurgeon के रूप में। और ये जो उनका पीरियड था 20 वर्ष का, वो कहते हैं इसमें मैंने देखा कि किस तरीके से मस्तिष्क काम करता है और किस तरीके से, क्योंकि उनके सामने ऐसे बहुत सारे पेशेंट आए जो अपने आखिरी वक्त में थे या कुछ लोगों को जो अटैक पड़े थे, वो मृत्यु के बिल्कुल टच करके वापस आए थे, तो वो अपने अनुभव बताते थे क्योंकि वो इसी फील्ड में थे, मस्तिष्क से रिलेटेड फील्ड में थे, तो इस तरह के लोगों के साथ वो काम करते थे, तो उन लोगों के अनुभव वो सुनते थे। तो जब वो उन लोगों के अनुभव सुनते थे तो वो ये कहते थे कि हाँ, मतलब एक डॉक्टर की तरह वो सोचते थे कि आखिरी समय में या कुछ जब इस तरह का हादसा व्यक्ति के साथ होता है, मृत्यु का निकट का अनुभव होता है, तब मस्तिष्क में कुछ रासायनिक परिवर्तन आते हैं जिसकी वजह से इस तरह के दृश्य व्यक्ति देखता है। तो ये उनका नजरिया था। आगे वो कहते हैं कि मैं ये समझता हूँ कि जो हमारा मस्तिष्क है, क्योंकि उनके कुछ अनुभव ऐसे रहे बचपन से रहे ना, तो वो कहते हैं कि मेरा हमारा जो मस्तिष्क है ये बहुत ही असाधारण है, बहुत बहुत असाधारण, जितना हम सोच सकते हैं ना उससे कहीं ज़्यादा। यहाँ पर एक बात वो कहते हैं कि जो मेरे साथ वो टीनेज में जो हादसा हुआ, जब उनके मित्र की जान उन्होंने बचाई स्काई ड्राइविंग के दौरान, वो कहते हैं कि अब जाकर मुझे बाद में, इस अनुभव के बाद मुझे इस चीज़ का एहसास हुआ कि वो जो कुछ था ना, जितना तेज़ी से मैंने अपने मित्र के प्राणों के लिए कार्य किया था, जिस तरीके से मैं अपने दिमाग के साथ उस वक्त काम कर रहा था, वो मेरा मस्तिष्क नहीं था, वो उससे कुछ बढ़कर था, कुछ अद्भुत था, जिसकी वजह से मैं अपने मित्र की जान बचा सका। और वो कहते हैं कि वो जो कुछ था ना उस वक्त अपने टीनेज में, वो मस्तिष्क और शरीर से कुछ बाहर था, मस्तिष्क और शरीर की सीमाओं में अटका हुआ नहीं था उस वक्त मोमेंट जो उन्होंने अनुभव किए। अब ये सारा जो अनुभव आप सुन रहे हैं सिर्फ शब्द मेरे हैं, अनुभव तो अलेक्जेंडर के हैं। यहाँ पर आप एक चीज़ नोटिस करेंगे कि अब जैसे मैंने आप लोगों के साथ अनीता मूरजानी, इनका भी केस पूरा प्लेलिस्ट है, शेयर किया था। तो अब अनीता मूरजानी एक सामान्य महिला थी, उनको कोई मस्तिष्क की जानकारी नहीं, कोई उनके ऐसे अनुभव नहीं, लेकिन उन्होंने जो कुछ भी वो मृत्यु के बाद की दुनिया के एक्सपीरियंस थे वो हमारे साथ शेयर करे। यहाँ पर जो एबन अलेक्जेंडर है, इनका थोड़ा मामला अलग है, क्योंकि ये तो खुद एक neurosurgeon रहे हैं और खुद ही एक दिमागी बीमारी की वजह से ही कोमा में गए हैं। तो और खुद उन्होंने इस तरह के बहुत सारे केस देखे हैं, डेथ बेड पे लोगों को देखा है और इस तरह के अनुभवों को सुना है। बड़े मामूली थे उनके लिए इस तरह के अनुभव सुनने। कोई भी डॉक्टर जो उन लोगों के साथ काम करता है जिन लोगों को हार्ट अटैक होते हैं, नियर डेथ एक्सपीरियंस होते हैं, बिल्कुल मृत्युशैया पर होते हैं, तो उनके लिए मामूली बात होती है। तो एबन के लिए भी मामूली बात थी। तो यहाँ पर हम एक डॉक्टर के नज़रिए से, उसके अनुभव से चीज़ों को देख रहे हैं। कोई सामान्य व्यक्ति अगर ये बात बोलता है तो वो चीज़ अलग होती है, एक डॉक्टर अगर ये चीज़ बता रहा है तो ये बात अलग है। जब ये घटना हुई, वो चौवन वर्ष के थे। वो कहते हैं कि अपना पूरी जो जवानी का मेरा वक्त था, मैं इन चीज़ों को समझ नहीं सका, बिल्कुल एक साइंटिफिक नज़रिए से इन चीज़ों को देखता रहा। लेकिन अब जाकर मुझे मृत्यु के बाद की दुनिया पर विश्वास हो रहा है। वो मैं आगे आपको बताऊंगा कि कैसे हो रहा है। आगे वो अपनी स्टोरी शेयर करते हैं। वो कहते हैं कि मैं एक neurosurgeon हूँ। उन्होंने 1976 में चैपल हिल, उत्तरी कैरोलिना से रसायन विज्ञान में, केमिस्ट्री में स्नातक की उपाधि प्राप्त करी है और 1980 में उन्होंने ड्यूक यूनिवर्सिटी से मेडिकल स्कूल से एमडी की उपाधि प्राप्त करी। अपना जो उनका डॉक्टरी का कैरियर था उसमें उन्होंने अनगिनत लोगों की ऑपरेशन किए, गंभीर मस्तिष्क की जो बीमारियां थी उनके इलाज किए। सिर्फ इतना नहीं, इस चीज़ से रिलेटेड, न्यूरोसर्जरी से रिलेटेड वो लेख भी लिखते रहे हैं। उन्होंने 150 से अधिक पत्रों में, मैगजीन्स में इससे रिलेटेड लेख लिखे हैं और दुनिया भर में 200 से अधिक जो इस तरह के सम्मेलन हुए हैं उनमें रोल प्ले करा है। कम शब्दों में वो कहते हैं कि मैंने अपने आप को विज्ञान के प्रति समर्पित कर दिया और जिन भी लोगों की मैं मदद करके उन्हें ठीक कर सकता था आधुनिक चिकित्सा की मदद से, वो मैंने किया।
मेरे जीवन का मकसद ही ये था कि मानव शरीर और मस्तिष्क, इसकी जो कार्य प्रणाली है, इनका जो आपस में तालमेल है, इसके बारे में मैं ज़्यादा से ज़्यादा जान सकूँ। यही मेरी लाइफ का उद्देश्य था। अब तक जो आपने देखा, ये डॉक्टर एबन अलेक्जेंडर की ज़िंदगी है 2008, 10 नवंबर 2008 से पहले की। लेकिन 10 नवंबर 2008 को परिस्थितियाँ बदली, क्योंकि उस वक्त वो एक बहुत दुर्लभ बीमारी है उसकी चपेट में आए। उनका न्यूक्रोट्रेक्स मस्तिष्क की भारी सतह का वो हिस्सा जो हमें सोचने समझने की क्षमता देता है, वो बंद हो गया था, एकदम निष्क्रिय। और अपनी इस बीमारी से पीड़ित होते हुए वो लगभग सात दिनों तक कोमा की अवस्था में रहे हैं। अब 10 नवंबर 2008 से डॉक्टर एबन अलेक्जेंडर की लाइफ का एक दूसरा चैप्टर शुरू होता है, जिसमें उन्हें नियर डेथ एक्सपीरियंस हुए। उसका जिक्र मैं अगली कड़ी में करूंगी। आप सभी पर परमात्म सौंदर्य, प्रेम और आनंद सदैव बरसता रहे। आप सभी दिव्य।